So guys welcome back to another Indian bike driving 3D video. आज हम बात करने वाले हैं इसके कुछ न्यू मिथ बस्टर के बारे में, जिनको मैं यहाँ पे कंफर्म एंड बस्ट करूंगा। बहुत ओपी ओपी मिथ निकल के आ रहे हैं। सो गाइस पहला मिथ हमारा है कि अगर हम लोग टैंक को ब्लास्ट करके उसमें बैठेंगे तो मैजिक होगा। सो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने एक टैंक को बुला लिया है। अब इसको ब्लास्ट करके मैं बैठता हूँ, देखता हूँ कि कौन सा मैजिक होता है। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इसका चीट कोड है फोर्टी फोर्टी। फिर हम लोग यहाँ पे इसमें ब्लास्ट करके बैठने वाले हैं। तो भाई यहाँ पे मेरे ख्याल से अगर आरपीजी से मैं ब्लास्ट करूंगा तो वहाँ पे बैठने का ऑप्शन नहीं आएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टैंक इतना सॉलिड है कि यहाँ पे आरपीजी से ब्लास्ट हो ही नहीं रहा है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा सा नीचे मार के देखते हैं। यहाँ पे जैसे मैंने नीचे मारा तो ये ब्लास्ट हो गया। अब यहाँ पे देख सकते हो इसमें बैठने का ऑप्शन नहीं आ रहा है, मतलब इसको मेरे को गन से ब्लास्ट करना पड़ेगा। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक ही बुला ली है। अब मैं इसको ब्लास्ट कर रहा हूँ, जो कि मेरे को नहीं लगता है ये इतनी आसानी से ब्लास्ट होगा। देखो यहाँ पे मतलब दस से बारह सेकंड होने वाले हैं, लेकिन भाई अभी ये ब्लास्ट नहीं हुआ है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैं लगातार फायर कर रहा हूँ, लेकिन भाई इस पर कोई असर नहीं पड़ रहा है।
2,000 years later.
So guys यहाँ पे धुआं निकलने लगा है, मतलब यहाँ पे ब्लास्ट हो जाएगा। तो भाई देखो यहाँ पे ब्लास्ट हो गया। अब मैं इसके अंदर बैठ जाता हूँ, देखता हूँ कौन सा मैजिक होता है। सो गाइस यहाँ पे देखो जैसे ब्लास्ट हुआ थोड़ी देर था, फिर यहाँ पे देख सकते हो मैं एलिमिनेट हो गया हूँ, जो कि अगर मैं इसे नॉर्मल कार में करूँगा तब भी यही हो जाएगा। सो गाइस चलो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो इस बार मैं कोई कार को बुला के आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे मैंने टार्जन को बुला ली है। अब मैं इसमें अगर ब्लास्ट करके बैठूंगा तब भी मैं एलिमिनेट हो जाऊंगा, जैसे कि टैंक में हुआ था। तो मेरे को नहीं लगा कोई मैजिक होगा। सो गाइस देखो यहाँ पे मैंने इसको ब्लास्ट कर दिया और भाई अब मैं इसमें बैठ गया हूँ। जैसे ये ब्लास्ट हो जाएगी पूरी तो मैं एलिमिनेट हो जाऊंगा, जो कि कुछ सेकंड के बाद एलिमिनेट होता है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं फिर से एलिमिनेट हो गया हूँ, मतलब वो वाला मिथ हमारा बस्टेड है। हमारा अगला मिथ है कि हम लोग जेसीबी के ऊपर नहीं खड़े हो सकते हैं। सो गाइस ऐसा होता है कि नहीं, मैंने आज तक ट्राई नहीं किया। तो भाई आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं जेट पैक की मदद से यहाँ पे जेसीबी के ऊपर खड़ा होने वाला हूँ, देखते हैं कि होते हैं कि नहीं। सो गाइस जेट पैक को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल था, मतलब मेरे को पाँच से छः मिनट लगा इसके ऊपर खड़े होने के लिए। सो गाइस यहाँ पे फाइनली मैं अच्छी पोजीशन पे आ गया हूँ। अब यहाँ पे उतर के देखता हूँ। देखो जैसे मैं उतरा मेरे को जेसीबी ने धक्का दे दिया, मतलब मैं जेसीबी के ऊपर नहीं खड़ा हो पाऊंगा। सो गाइस यहाँ पे मैं फिर से ट्राई कर रहा हूँ, शायद इस बार खड़ा हो जाऊँ। देखो यहाँ पे एकदम मैं बीचों बीच आके इस बार एग्जिट करूंगा जेट पैक से। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे और थोड़ा पीछे आ जाते हैं, वरना मैं फिर से गिर जाऊंगा। देखो यहाँ पे ये पोजीशन मेरे हिसाब से ठीक रहेगी। अब यहाँ पे मैं उतर के देखता हूँ कि हम लोग खड़े होते हैं कि नहीं। सो गाइस देखो जैसे मैं उतरा मेरे को फिर से यहाँ पे जेसीबी ने धक्का दे दिया है। सो गाइस मुझे लगता है कि हम लोग जेसीबी के ऊपर नहीं खड़े हो पाएंगे। चलो स्विमिंग पूल में ट्राई करके देखते हैं कि शायद उसमें हम लोग खड़े हो जाएं। तो भाई यहाँ पे स्विमिंग पूल में मैंने जेसीबी को बुला लिया। अब यहाँ पे देखो जैसे मैं खड़े होने की ट्राई किया फिर से मेरे को धक्का पड़ गया और मेरे साथ ग्लीच हो गया, जो कि मैं जेसीबी के अंदर पहुंच गया हूँ। सो गाइस मेरे को लगता है हम लोग जेसीबी के ऊपर नहीं खड़े हो पाएंगे। चलो मैं फिर से ट्राई कर रहा हूँ, शायद इस बार हो जाऊँ। मेरे को बार बार धक्का मिल रहा है। सो गाइस ये वाला मिथ हमारा कंफर्म होता है। हमारा अगला मिथ है कि हम लोग को 700 वाली लैम्बोर्गिनी को आरजीबी करना है, फिर यहाँ पे मैजिक होगा। सो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने लैम्बोर्गिनी को बुला लिया है। अब इसको आरपीजी करके देखते हैं कि कौन सा मैजिक होता है। सो गाइस देखो यहाँ पे जैसे मैंने आरजीबी इसको किया, मेरे को तो यहाँ पे कोई मैजिक नहीं लग रहा है। चलो हम लोग दूसरी लैम्बोर्गिनी को बुला के देखते हैं कि भाई उसको करने पे क्या होता है। थोड़ा सा यहाँ पे मेरे को लग रहा है कि हाँ इसमें जैसे कि वो आता नहीं है थंडरस्टॉर्म वाला, वैसे इफेक्ट आ रहा है। लेकिन भाई चलो हम लोग दूसरी वाली लैम्बोर्गिनी को बुला के देखते हैं कि भाई उसमें क्या होता है अगर हम लोग आरजीबी करें। सो गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने फोर टाइम थ्री वाली यहाँ पे लंबरगिनी बुला ली है, इसको मैंने आरजीबी किया तो गाइस यहाँ पे सेम टू सेम वैसे ही हो गई है, जो कि मेरे को नहीं लगा कि कोई मैजिक हुआ है। अगर आपको कोई मैजिक लगा है तो आप लोग कॉमेंट करना, लेकिन भाई यहाँ पे फिलहाल मैं इस मिथ को बस्टेड कर रहा हूँ। हमारा अगला मिथ है कि अगर हम लोग एरोप्लेन को फोन करेंगे आठ हज़ार के चीट कोड से, फिर उसके ऊपर दो मतलब दो सौ का चीट कोड लगाएंगे, हॉर्स बुलाएंगे तो मैजिक होगा। सो गाइस आठ हज़ार से हमारा हेलीकॉप्टर आता है, एरोप्लेन नहीं, एरोप्लेन का चीट कोड दूसरा है। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने बुला लिया है हेलीकॉप्टर और हॉर्स को, जो कि मेरे को नहीं लगा कोई मैजिक हो रहा है। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो अब मैं उड़ा के देखता हूँ, जो कि शायद मेरा प्लेन ना उड़े, सॉरी प्लेन नहीं हेलीकॉप्टर शायद ना उड़े, तो भाई यही मैजिक हो। लेकिन भाई आप लोग देख सकते हो यहाँ पे हमारा हेलीकॉप्टर हॉर्स को लेके उड़ गया है, जो कि मेरे को एक अच्छी चीज लगी।
ये
अगर हम लोग कोई बाइक या कार को स्पॉन करते हैं हेलीकॉप्टर के ऊपर तो वो मतलब उड़ा नहीं पाता है, हेलीकॉप्टर मतलब हमारा नहीं उड़ता है। लेकिन भाई यहाँ पे हॉर्स को लेके उड़ गया, जो कि ये नीचे भी फेंक दिया। सो गाइस यहाँ पे एरोप्लेन बनने ने कहा था, लेकिन भाई मेरे को लगता है कि उसने गलती से हेलीकॉप्टर की जगह एरोप्लेन लिख दिया।
उसकी
सो गाइस चलो अब हम लोग एरोप्लेन ट्राई करके देखते हैं, एरोप्लेन और हेलीकॉप्टर और यहाँ पे हॉर्स बुला के एक साथ देखते हैं कि कोई मैजिक होता है कि नहीं। सो गाइस आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने एक प्लेन को बुला लिया है, अब इसके ऊपर मैं हेलीकॉप्टर को बुला के उसके ऊपर हॉर्स को बुलाऊंगा। सो गाइस यहाँ पे हमारे हेलीकॉप्टर का चीट कोड है एट थाउजेंड, यहाँ पे हमारा हेलीकॉप्टर भी आ गया है। फिर उसके ऊपर मैंने एक हॉर्स को भी बुला लिया है, जो कि तीनों एक लाइन में खड़े हो गए हैं। लेकिन भाई मेरे को कोई मैजिक नहीं देखने को मिला है। चलो इसमें बैठ के देखते हैं प्लेन में कि शायद कोई मैजिक हो जाए, लेकिन भाई मेरे को नहीं लगता कि कोई मैजिक होगा।
मैच
सो गाइस यहाँ पे थोड़ा सा प्लेन मतलब जो हमारा प्लेन होता है वो वाइब्रेट हो गया और थोड़ा सा दूर हट गया, अपने आप ये उड़ने लगा, जो कि मैं उड़ा रहा हूँ। सो गाइस यहाँ पे मेरे को कोई मैजिक देखने को नहीं मिला है, मतलब ये वाला मिथ हमारा बस्टेड होता है। हमारा अगला मिथ है कि अगर हम लोग आरजीएस टूल में NEW CITY लिखेंगे तो हमारी सिटी चेंज हो जाएगी। सो गाइस ऐसा होता है कि नहीं गेम में, चलो ट्राई करके देखते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो हम लोग अपने आरजीएस टूल में NEW CITY लिख दिया और भाई मैंने यहाँ पे इसको इंटर कर दिया, लेकिन हमारी सिटी चेंज नहीं हुई है। चलो फिर से ट्राई करके देखते हैं कि भाई शायद इस बार हो जाए। तो भाई आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैं इस बार फिर से लिख रहा हूँ, लेकिन भाई यहाँ पे देख सकते हो इंटर करते हैं देख के कि होता है कि नहीं। फिर से आप लोग यहाँ पे देख सकते हो नहीं हुआ। इस बार हम लोग यहाँ पे फिर से देखते हैं लिख के होता है कि नहीं। सो गाइस
जय महाराष्ट्र।
मैंने यहाँ पे सारे मेथड ट्राई कर लिए, लेकिन भाई हमारी सिटी चेंज नहीं हुई है, मतलब ये वाला मिथ भी हमारा बस्टेड है। तो गाइस आज के मिथ में यहाँ पे बहुत ज़्यादा मिथ हमारे बस्टेड थे, कोई कंफर्म नहीं था, मतलब एक मिथ केवल कंफर्म था, बाकी सारे बस्टेड थे। और गाइस आपको बता दूं, अगर आपको अपनी सिटी चेंज करानी है तो आप लोग कॉमेंट करना इस वीडियो के नीचे, हम लोग को नेक्स्ट अपडेट में सिटी चेंज का अपडेट देखने को मिल जाएगा, तब हम लोग आपको सिटी चेंज करके बता देंगे।
को
लेकिन भाई फिलहाल आप लोग ज़्यादा डिमांड नहीं कर रहे हो सिटी चेंज की, तो इसलिए वो वाला मोड हम लोग को अभी नहीं दिया जा रहा है।
है।
गाइस आज के लिए बस इतना ही, यही थी वीडियो। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।